Hello everyone, welcome back to Homework Corner. I hope you all are safe and healthy. So आज मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ EVS sample paper. तो चलिए बिना किसी देर के वीडियो को करते हैं शुरू। अब आप मुझे मेरे Instagram और फेसबुक पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। सो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ कि इस जो Sample Paper है उसमें हमने कौन-कौन से टॉपिक को लिया है, ठीक है। तो एक बार वो देख लेते हैं, क्योंकि पूरा जो Sample Paper है उन्हीं टॉपिक में से मैंने लिया है। पहला हमारा टॉपिक है फेस्टिवल, उसके बाद मैंने लिया है प्लांट एंड यूजफुल प्लांट, ठीक है। जिस प्लांट्स में हम हर शर्ब के बारे में पढ़ेंगे, हर्ब, शर्ब, क्रीपर, क्लाइंबर, और यूजफुल प्लांट में हम पढ़ेंगे कि पौधे हमारे किस किस काम आते हैं। उसके बाद मैंने लिया है एनिमल। यहाँ पे एनिमल में हम वाइल्ड एनिमल भी पढ़ेंगे और यूजफुल एनिमल के बारे में भी पढ़ेंगे कि एनिमल से जैसे हमें क्या मिलता है, लेदर, मिल्क। उसके बाद हम ट्रांसपोर्ट पढ़ेंगे इसमें, टाइम। तो ये चैप्टर हैं जो कि मैंने इस Sample Paper में इंक्लूड किए हैं और पूरा Sample Paper इन्हीं के बेस पे है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है fill in the blanks using given option in the box. यहाँ पर मैंने आपको ऑप्शंस दिए हुए हैं और ये 5 मार्क्स का है। इसके अलावा मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी, अगर आप इस Sample Paper को करते हो तो प्लीज आप मेरे साथ शेयर करना कि आपके बच्चे ने कितने मार्क्स गेट किए हैं। और अगर किसी भी क्वेश्चन का आंसर आपको लगता है कि ये हमें नहीं आ रहा है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में भी पूछ सकते हो कि किसी भी पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन हमारा फिल इन द ब्लैंक्स है जो है कि है 5 मार्क्स का, ठीक है। हमारा सेकंड क्वेश्चन है मैच द फॉलोइंग, जिसमें हमने पहले लिया है सेवैया, car, compass, sugar, beast of burden, direction, Eid, sugar cane, land transport and yak, ठीक है। ये भी हमारा 5 मार्क्स का है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है हमारा write T for true, F for false statement, ठीक है। ये भी हमारा 5 मार्क्स का है। The stem remain under the ground, तो ये हमारा हो जाएगा फॉल्स, क्योंकि जो हमारा तना होता है वो हमेशा कहाँ होता है, जमीन के ऊपर होता है। उसके बाद है we can live without plant, हम रह सकते हैं बिना पौधों के, तो ये फॉल्स हो जाएगा बिकॉज बिना पौधों के हम जो है सर्वाइव नहीं कर सकते। सबसे बिगेस्ट जो हम बेस्ड है प्लांट पे वो है ऑक्सीजन, जो कि वो रिलीज करते हैं, और कार्बन डाइऑक्साइड जो कि वो ऑब्जर्व कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा हमारा फॉल्स।
नेक्स्ट सी है we call an electrician to fit the taps. देखिए इलेक्ट्रिशियन जो है वो इलेक्ट्रिकल गैजेट्स होते हैं, उनको रिपेयर करते हैं। टैप तो प्लम्बर करता है, टैप्स हमारा वाटर से रिलेटेड जो पाइप वगैरह होते हैं, तो ये भी हो जाएगा false. Wednesday comes after Tuesday, तो ये ट्रू है। Aeroplane are the fastest means of transport, जो एरोप्लेन है वो, अ, सबसे तेज जो है मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट है, तो ये ट्रू हो जाएगा। ठीक है, हमारा फोर्थ क्वेश्चन है multiple choice question. February has 28 days, eggs is the rich source of protein, we get medicine from, तो यहाँ पे नीम आ जाएगा। One of these is a flightless bird, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? ओस्ट्रिच। फ्लाइटलेस बर्ड हम किनको कहते हैं? वो बर्ड्स जो कि उड़ नहीं पाते। Boat race is the special feature of Onam. ठीक है, ओनम जो फेस्टिवल है वो केरल का फेस्टिवल है जहां पे बोट रेस की जाती है इस फेस्टिवल के ऊपर। उसके बाद है ये फिफ्थ क्वेश्चन, ये भी 5 मार्क्स का है। Write two two example of each. Religious festival में आप दिवाली, दशहरा, ईद वगैरह डाल सकते हैं। दो हर्ब के नाम बताने हैं, तो तुलसी, सॉरी तुलसी नहीं होगा क्योंकि, अ, हर्ब में आप मिंट डाल सकते हो एंड, अ, स्पिंच डाल सकते हो। देखिए हर्ब और शर्ब का डिफरेंस, इससे रिलेटेड मैंने एक वीडियो भी बनाई है, अगर आपको कंफ्यूजन हो तो आप वो वीडियो भी देख सकते हैं। शर्ब वो होते हैं जो बहुत ही बुशी पेड़ होता है, जैसे कि रोज, तुलसी। अब आप सोचोगे तुलसी तो उसे तो हम चाय बना सकते हैं, वो तो मैं एक मेडिसिन के तौर पे काम करती है, बट उसे हम हर्ब नहीं कहेंगे। यहाँ पे ये डिफ्रेंशिएट करता है पेड़ों के बीच में। हर्ब वो कहलाते हैं जिनका तना पतला होता है और, अ, यानी कि मीन्स ग्रीन, जिनकी स्टेम जो ग्रीन होती है, जैसे कि मिंट, ठीक है, स्पिंच, ये वाली चीजें, और कोरिएंडर, इनकी जो तने होते हैं वो ग्रीन होते हैं। जबकि शर्ब जो होता है उनके एक ही ब्रांच, उसमें से बहुत सारी ब्रांचेस निकलती है एक ही उसमें से तने में से, जैसे तुलसी का पौधा आपने देखा होगा, ठीक है, और मोस्टली बुशी प्लांट होता है। क्या होता है? बुशी प्लांट। उसके बाद है root we eat as vegetable. तो यहाँ पे हमें बताना है कि वो जड़ें जिनको हम एज ए वेजिटेबल खाते हैं, तो ये हो जाएगा हमारा carrot and radish. Wild animal के दो नाम आप लिख लीजिए, एंड मिल्च कैटल जो कि दूध देते हैं जैसे काउ, बफेलो, यहाँ पर आप ये लिख सकते हो। क्वेश्चन नंबर 6 में है आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन, ये 7 मार्क्स का है। How many days are in a week? 7 days. What are the means of transport? तो what are the means of transport लिखना है आपको, ठीक है। Land transport, water transport, air transport. Name any 5 pet animal, बहुत ही इजी है। Which, uh, which is the largest animal on the earth? ठीक है, लार्जेस्ट एनिमल आप लिख दोगे blue whale.
And what are the uses of a jute plant, तो जूट प्लांट से हम क्या क्या बनाते हैं, चटाई, टोकरी, ठीक है, तो ये सब, आ, आ, बैग्स, तो ये सब इनमें ऑप्शन आएगा। What are the trees, trees कौन से होते हैं, ठीक है, आप ये लिख देना। And what do you mean by the amphibian, ठीक है, ये सबकी Worksheet मैं ऑलरेडी बना चुकी हूँ। अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन है तो आप वो वीडियोस देख सकते हैं, आपको सेकंड क्लास की प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 7 पे। Write W for water transport, L for land transport, A for air transport for the given means of transport. तो यहाँ पे आपको, अ, ये सब वाला क्वेश्चन करना है, ये 3 मार्क्स का है। जैसे रॉकेट हमारा क्या है, एयर ट्रांसपोर्ट है, तो आप यहाँ पे ए लिखेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन 5 मार्क्स का और ये लास्ट क्वेश्चन है, give answer with in one word, ठीक है, आपको एक वर्ड में आंसर देना है। People play with colour, Holi वाला तो फेस्टिवल है। वी गेट गम फ्रॉम, कि हमें जो गम है वो कौन से प्लांट से मिलती है, तो ये आप लिखोगे। The plant that sails on water is called, ठीक है, क्या आएगा वो, water transport. The time that has happened already is called, जो पहले ही बीत चुका है उसे हम कहेंगे past. And number of days in a year 365 days, और आप लिख सकते हो साथ में और करके 366 डेज, क्योंकि जो हमारा लीप ईयर होता है उसमें 366 डेज होते हैं, बिकॉज फरवरी में उस, उस ईयर में 29 जो है डेज होते हैं। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज लाइक करिए, शेयर करिए और हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। Till then bye bye, stay safe, stay healthy.